हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे आईपीसी की धारा चार से लगाकर आईपीसी की धारा 455 तक के बारे में। लेकिन इसको समझने के पहले आपको इस वीडियो के पहले वाला वीडियो भी देखना होगा, जो आपराधिक अतिचार के बारे में बताया गया है। धारा 441 से धारा 446 तक का विवरण उसमें दिया गया है और उसमें आपराधिक अतिचार, गृह अतिचार मतलब के गृह भेदन, प्रच्छन्न गृह अतिचार, इस प्रकार से उस सब, उन सभी चीज़ों के बारे में समझाया गया है। और यहाँ पर इस वीडियो में केवल केवल आपराधिक अतिचार के संबंध में जो दंड के प्रावधान किए गए हैं, हम उससे संबंधित चर्चाएं कर रहे हैं। तो आपराधिक अतिचार को समझने के लिए, उसकी डेफिनेशन को समझने के लिए आप जो है यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ पर उसका वीडियो आपको मिल जाएगा। लिंक के द्वारा आप वहाँ पर जाकर के उस वीडियो को पहले देख लें और इसके बाद इस वीडियो को देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो हम यहाँ पर बात करते हैं आईपीसी की धारा चार सौ सैंतालीस यानी कि 447 आपराधिक अतिचार के विषय में जो दंड का प्रावधान है उसके विषय में, यानी कि आपराधिक अतिचार के लिए दंड, यानी कि कोई व्यक्ति किसी की संपत्ति में जबरन प्रवेश करता है या अविधि पूर्वक बने रहता है तो उसके लिए क्या दंड मिलेगा, यहाँ पर यह बताया गया है। तो जो कोई आपराधिक अतिचार करेगा वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से, जिसकी अवधि तीन माह की हो सकेगी, या जुर्माने से या दोनों से दंडित किया जाएगा। दोनों में से किसी भी भांति का कारावास मतलब मतलब कि सश्रम कारावास और साधारण कारावास, दोनों में से किसी भी भांति का कारावास हो सकेगा, तो जो तीन माह तीन माह तक का हो सकेगा, इससे ज्यादा नहीं। अब हम बात करते हैं आईपीसी की धारा 448 के बारे में। धारा 448 क्या कहती है? ये भी आपराधिक अतिचार के दंड के विषय में है, लेकिन इसमें थोड़ी सी गंभीरता ज्यादा होने की वजह से दंड का प्रावधान थोड़ा सा अधिक किया गया है, उसके बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो आपराधिक अतिचार को हमने समझा, उसके दंड के विषय में समझा। अब हम बात करते हैं धारा 448 गृह अतिचार के लिए दंड, यानी कि हमने जो ऊपर देखा था वो आपराधिक अतिचार यानी संपत्ति के किसी भी भाग में अतिचार के विषय में था, और ये सिर्फ और सिर्फ गृह अतिचार के बारे में है, यानी कि कोई व्यक्ति घर में अविधि पूर्वक घुसता है या अविधि पूर्वक बने रहता है तो उसके लिए दंड का क्या प्रावधान है यहाँ पर है। जो कोई गृह अतिचार करेगा वह दोनों में से किसी भी भांति का कारावास जिसकी अवधि एक वर्ष हो सकेगी। ऊपर हमने देखा कि तीन माह की अवधि थी और यहाँ पर बताया गया कि एक वर्ष की अवधि, क्योंकि गृह अतिचार जो है आपराधिक अतिचार से थोड़ा सा गंभीर विषय होता है, तो एक वर्ष तक की अवधि हो सकेगी और जुर्माने से जो पांच सौ रुपये तक का हो सकेगा, यानी कि पांच सौ रुपये तक का जुर्माना हो सकेगा और एक वर्ष की सजा हो, हो सकेगी। तो इस प्रकार से हमने क्या देखा कि पाँच सौ रुपये जुर्माना या एक वर्ष तक की सजा यदि कोई गृह अतिचार करता है, या फिर दोनों भी हो सकते हैं। इस प्रकार से हमने इस चीज को समझा। अब हम बात करते हैं अगली धारा चार सौ उनपचास के बारे में। क्या है धारा चार सौ उनपचास? धारा चार सौ उनपचास कहती है कि मृत्यु से दंडनीय अपराध को करने के लिए गृह अतिचार, यानी कि यहां पर भी गृह अतिचार ही है, लेकिन विषय क्या आ गया है? अपराध कौन सा वाला करने के उद्देश्य गया है व्यक्ति? मृत्यु से दंडनीय अपराध को करने के लिए किया गया अतिचार, गृह अतिचार। यानी कि कोई व्यक्ति किसी को मार दे, मतलब कुल मिला के मृत्यु दंड जिन मामलों में मिलता है, ऐसे किसी मामले को, मतलब ऐसे किसी अपराध को करने का किसी का उद्देश्य है जो मृत्यु दंड से दंडनीय है, तब उसको जो है ऐसे समय में वो गृह अतिचार करता है इस उद्देश्य को लेकर के, तो उसको कितनी सजा होगी? तो हम बात करते हैं जो कोई मृत्यु से दंडनीय कोई अपराध करने के लिए गृह अतिचार करेगा, यानी कि ऐसा अपराध जो मृत्यु दंड से दंडनीय हो, ऐसा अपराध करने के लिए कोई घर में प्रवेश करता है तो उसको जो है आ, क्या मिलेगा सजा के रूप में, यहां पर हम देख रहे हैं उसको या तो आजीवन कारावास, यदि कोई इस आशय से प्रवेश करता है तो आजीवन कारावास, या कठिन कारावास से जिसकी अवधि कितनी हो सकेगी, दस वर्ष तक की हो सकेगी। यानी कि या तो उसको आजीवन कारावास मिल सकता है या दस वर्ष तक का कठोर कारावास मिल सकता है, या फिर या फिर का कोई चांस नहीं है, यहां पर उसको दंड के रूप में जुर्माना भी देना ही होगा अनिवार्य रूप से। तो जुर्माना भी देना होगा, दस वर्ष तक की सजा भी हो सकेगी, आजीवन कारावास भी हो सकेगा। अब हम बात करते हैं धारा 450 के बारे में। धारा 450 क्या कहती है? आजीवन कारावास से दंडनीय अपराध करने के लिए गृह अतिचार। हमने ऊपर क्या बात करी? हमने ऊपर बात की कि मृत्यु दंड से दंडनीय अपराध करने के लिए कोई व्यक्ति गृह अतिचार करता है। अब हम यहां पर क्या बात कर रहे हैं धारा 450 में? आजीवन कारावास से दंडनीय अपराध करने के लिए गृह अतिचार, यानी कि किसी के घर में घुसना और उद्देश्य क्या हो, ऐसा कोई अपराध करना जिसकी सजा आजीवन कारावास हो सकती है। यदि कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो उसको सजा का क्या प्रावधान है, यहां पर यह बताया गया है कि जो कोई आजीवन कारावास से दंडनीय कोई अपराध करने के लिए गृह अतिचार करेगा, वह दोनों में से किसी भी भांति का कारावास जिसकी अवधि 10 वर्ष तक की हो सकेगी।
या दस वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। यानी कि ऐसा कोई अपराध करने के उद्देश्य से किसी ने गृह घर में जो है अतिचार किया है, जबरन प्रवेश किया है, जो आजीवन कारावास से दंडनीय है, तो ऐसे अपराध के लिए उसको जो है दस वर्ष तक का कारावास दिया जाएगा यदि इस उद्देश्य को लेकर के गृह अतिचार किया। यदि उसने आजीवन कारावास से दंडनीय कोई अपराध किया है तो उसको आजीवन कारावास तो मिलेगा, लेकिन उसका उद्देश्य अकेला था आजीवन कारावास से दंडनीय अपराध करने के लिए और उस उद्देश्य को लेकर के उसने गृह अतिचार किया है, तो उसको जो है दस वर्ष का कठिन कारावास यहाँ पर मिलेगा, ऐसा यहाँ पर बताया गया। अब दोनों में से किसी भी भांति का कारावास बताया है, कठिन कारावास नहीं है, दोनों में से किसी भी भांति का कारावास धारा 450 में बताया। अब हम बात करते हैं धारा चार सौ इक्यावन के बारे में। क्या है? कारावास से दंडनीय अपराध करने के लिए गृह अतिचार। अब यहाँ पर विषय जो है थोड़ा सा जो गंभीर कम हुआ है, मतलब गंभीर विषय जो ऊपर वाला था उससे ऊपर वाला और ज्यादा गंभीर था। वहां पर जो था मृत्यु दंड से दंडनीय अपराध करने के लिए, फिर आया आजीवन कारावास से, और अब आया है सिर्फ कारावास। यानी कि कोई व्यक्ति कारावास से दंडनीय अपराध करने के लिए गृह अतिचार करेगा, ऐसा कोई अपराध जिसमें जेल हो सकती हो, तो क्या है, जो कोई कारावास से दंडनीय कोई अपराध करने के लिए गृह अतिचार करेगा वह दोनों में से किसी भी भांति का कारावास जिसकी अवधि दो वर्ष हो सकेगी। यहां पर देखो गंभीरता कम है तो दंड भी यहां पर कम ही दिया गया है। जिसकी अवधि दो वर्ष हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। यहां पर यह बताया या नहीं लगा है, इसमें और लगा हुआ है, यानी कि और जुर्माने से भी उसको दंडित किया जाएगा। यहां पर एक बात और यहां पर विशेष रूप से दी गई है कि यदि वह अपराध जिसका किया जाना आशयित है चोरी हो, चोरी भी, चोरी में भी कारावास होता है, मतलब अपन ने ये कहा कि कारावास से दंडनीय अपराध यदि कोई करेगा, कारावास से दंडनीय अपराध के लिए कोई गृह अतिचार करेगा तो उसको दो वर्ष तक का कारावास है। लेकिन यदि कोई चोरी की नीयत से गृह अतिचार करता है, यानी कि जबरन घर में प्रवेश करता है या अविधिपूर्ण रूप से बने रहता है, तो यहाँ पर सजा का प्रावधान दो वर्ष का नहीं है, यहाँ पर सजा बढ़ जाती है। यदि कोई चोरी के उद्देश्य को लेकर के गृह अतिचार करेगा तो वह सात वर्ष तक के कारावास से दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा।
अब हम बात करते हैं धारा चार सौ बावन के बारे में। धारा चार सौ बावन क्या कहती है? उपहति, हमला या सदोष अवरोध की तैयारी के पश्चात गृह अतिचार। यानी कि यहाँ पर सिर्फ तैयारी की बात है। कौन कौन सी काय काय की तैयारी? उपहति यानी कि किसी को चोट पहुंचाना, मतलब गृह अतिचार कर रहा है सामने वाला और उसकी तैयारी में उसने क्या क्या किया है, चोट पहुंचाने की तैयारी की है या हमला करने की तैयारी की है या सदोष अवरोध यानी कि उसको जो है पकड़ के रखने की तैयारी की है, और ऐसी तैयारी करने के बाद उसने गृह अतिचार किया है, तब उसको कितना दंड मिलेगा यहाँ पर यह बताया गया है। तो जो कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति को उपहति कारित करने के लिए या हमला करने के लिए या सदोष अवरोध कारित करने के लिए और ऐसे अपराध को अंजाम देने के लिए गृह अतिचार करेगा तो उसके लिए क्या सजा का प्रावधान है? तो वह दोनों में से किसी भी भांति का कारावास जिसकी अवधि सात वर्ष हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। यहां पर हमने इस बात को समझा। अब हम बात करते हैं आईपीसी की धारा चार सौ तिरपन के बारे में। आईपीसी की धारा चार सौ तिरपन क्या कहती है? प्रच्छन्न गृह अतिचार या गृह भेदन के लिए दंड। प्रच्छन्न मतलब छिपाया जाना, लर्किंग जिसको हम बोलते हैं। तो प्रच्छन्न गृह अतिचार यानी कि ऐसा अतिचार, ऐसा गृह अतिचार जिसमें किसी व्यक्ति का छिपाया जाना आशयित है। मतलब कोई व्यक्ति जाकर के किसी के घर में जबरन प्रवेश कर गया और छुप गया, मतलब कि मालिक को पता ही नहीं है कि वो जो है कोई व्यक्ति यहाँ पर आकर के छुपा हुआ है। ऐसा यदि करता है तो इसको बोलेंगे प्रच्छन्न गृह अतिचार। तो प्रच्छन्न गृह अतिचार या गृह भेदन, गृह भेदन की परिभाषा मैंने इसके पिछले वीडियो में बताई, बता दी है। इसके पिछले वीडियो को आप अवश्य देखें तो गृह भेदन आपको समझ में आ जाएगा। गृह भेदन का मतलब होता है कि घर को भेदना, यानी कि घर को तोड़ना है और तोड़ करके उसके अंदर प्रवेश करना। इसमें कौन-कौन से तरीके जो हैं वो सब मैंने पिछले वीडियो में बताए हैं, तो इस वीडियो में अपन टाइम खराब ना करें, आप पिछला वीडियो अवश्य देख लें। लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और मैंने बता दिया है, वहां जाकर के भी आप उसको ले सकते हैं। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर गृह भेदन के लिए दंड के विषय में। जब कोई प्रच्छन्न गृह अतिचार यानी कि छिप जाने के लिए उद्देश्य गृह अतिचार करेगा या गृह भेदन करेगा, वह दोनों में से किसी भी भांति का कारावास जिसकी अवधि दो वर्ष हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जो है जुर्माने से भी उसको दंडित किया जाएगा। यानी कि वो भी दंडित, इस तरह, दोनों तरह से दंडित किया जाएगा, जुर्माने से भी और जो है दो वर्ष के कारावास से भी दंडित किया जाएगा। अब हम बात करते हैं धारा चार सौ चौपन के बारे में। आईपीसी की धारा चार सौ चौपन क्या कहती है? कारावास से दंडनीय अपराध करने के लिए प्रच्छन्न गृह अतिचार या गृह भेदन। क्या मतलब है? कारावास से दंडित करने के लिए, कारावास से दंडनीय अपराध करने के लिए, यानी कि ऐसा कोई अपराध करने के लिए जो कारावास से दंडित किए जाने योग्य है, ऐसा करने के लिए प्रच्छन्न गृह अतिचार करता है, यानी कि घर में जाकर के छुप जाता है जबरन बिना अनुमति के, या जो है गृह भेदन करता है, यानी कि घर को जो है भेद करके अंदर चला जाता है, तो उसके लिए क्या सजा होगी यहां पर यह बताया गया है। तो जो कोई कारावास से दंडनीय अपराध करने के लिए प्रच्छन्न गृह अतिचार करेगा या गृह भेदन करेगा तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि तीन वर्ष हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। ये अच्छा, एक बात और है यहां पर, तथा यह अपराध जिसका किया जाना आशयित हो चोरी का है तो कारावास की जो अवधि है वो दस वर्ष तक की हो सकेगी। अब हम यहां पर आप एक बात और कर लेते हैं धारा चार सौ पचपन के बारे में। इस वीडियो की ये अंतिम धारा है, इसके अगले वीडियो के बारे में यदि आप अगला वीडियो देखना चाहें तो उसके लिए यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। पहले धारा चार सौ पचपन पढ़ लें तो यहाँ पर बताया गया है उपहति, हमले या सदोष अवरोध की तैयारी के पश्चात प्रच्छन्न गृह अतिचार या गृह भेदन, मतलब कि उपहति यानी कि किसी को चोट पहुंचाने के लिए, किसी पर हमला करने के लिए या किसी को सदोष अवरोध कारित करने के लिए, यानी कि उसको रोके रखने के लिए यदि कोई गृह भेदन करता है या प्रच्छन्न गृह अतिचार करता है, यानी कि घर में जाके जबरन छुप जाता है, तो उसके लिए क्या सजा का प्रावधान है यहाँ पर यह बताया गया है। तो जो कोई किसी व्यक्ति को उपहति कारित करने के लिए या हमला करने के लिए या सदोष अवरोध कारित करने के लिए यदि कोई जो है गृह अतिचार करता है, यानी कि प्रच्छन्न गृह अतिचार करता है या जो है गृह भेदन करता है, तो उसके लिए क्या सजा है यहां पर यह बताई गई है। क्या है कि वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि दस वर्ष हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो यदि पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। यह वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।